कर रहे हैं CANARA BANK की। आज के दिन की बात करें तो ऑलमोस्ट एक परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ स्टॉक में क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। इससे पहले वीडियोस में हमने डिस्कस किया था कि 104 जहाँ से सपोर्ट लिया, अब इसके लिए मेजर सपोर्ट का काम करेगा और CANARA BANK का जो खेल पलटते नज़र आ सकता है। गिरावट के बाद लगातार लो लो और लो चार्ट पैटर्न देखने के लिए मिला। जंप आ रहा था स्टॉक में, लेकिन रिजेक्शन फेस कर रहा था और गिरावट के साथ अपना लो ब्रेकडाउन करते नजर आ रहा था। लेकिन 104 के लेवल से एक जंप आया था 112 तक का। अगेन स्टॉक ने रिजेक्शन लेकर गिरावट दिखाई तो इस लो को ब्रेकडाउन नहीं किया, इसके ऊपर से ही सपोर्ट लेकर बाउंस बैक हुआ है और अपने रेजिस्टेंस के आसपास ही आज की क्लोजिंग दिखा गया है। तो आने वाले ट्रेडिंग डे में यानी कल के दिन इस लेवल का ब्रेकआउट स्टॉक करता नज़र आ सकता है और फिर यहाँ से CANARA BANK का चार्ट पैटर्न और खेल दोनों पलटने के चांस बनेंगे। अगर इस हाई को ब्रेकआउट कर गया तो फिर हाईली चांसेस फिर अपसाइड के बनेंगे। गिरावट आती है तो नीचे की ओर 108 इमीडिएट सपोर्ट है, नेक्स्ट सपोर्ट ये जो लो है 104 का लेवल और मेजर सपोर्ट रहेगा 100 का लेवल। अब बात करते हैं target की, तो जैसे ही ये 112, 112 का लेवल ब्रेकआउट होगा उसके बाद अगला target देखने के लिए मिलेगा 116 का लेवल और इस बाउंस बैक के साथ 120 तक का जंप स्टॉक दिखा सकता है, जो कि फिर इसके मेजर रेजिस्टेंस का काम करेगा। देखा जा सकता है चार्ट पैटर्न पर उसी के आसपास से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया था, तो 120 मेजर रेजिस्टेंस रहेगा, लेकिन चांस बनेंगे ब्रेकआउट के, क्योंकि गिरावट के बाद अब स्टॉक बाउंस बैक कर रहा है, करेक्ट होने के बाद बाउंस बैक कर रहा है तो ब्रेकआउट के चांस बनेंगे। लेकिन 120 के आसपास हम फ्रेश बाइंग को अवॉइड करके चलेंगे। इसके यहाँ से अगर बड़ी सेलिंग नहीं आती, स्टॉक 120 के आसपास सस्टेन हो गया तो उसके बाद 120 का लेवल भी ब्रेकआउट और फिर 124 से लेके 130 तक का जंप CANARA BANK में देखने के लिए मिल सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।